नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को स्वागत है सेफ्टी एंड सिक्योरिटी नॉलेज में। तो बिना टाइम वेस्ट के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं ये है पीपी बॉक्स, मतलब पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स बॉक्स। तो ये जो बॉक्स है आप लोग हर किसी प्रॉपर्टी में देख सकते हैं। तो ये पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स का मतलब क्या है, इसको क्यों बोला जाता है पर्सनल प्रोटेक्टिव? तो मतलब वही है जो एक्सटर्नल हजार्ड से प्रोटेक्ट मिलता है, जो हमारे बॉडी को
किसी भी रिस्की सिचुएशन में हम लोगों को हेल्प मिले या प्रोटेक्शन मिले, उसको बोला जाता है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स। तो पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स हमें कब इस्तेमाल करना चाहिए? जब कोई पर्सन किसी रिस्की सिचुएशन को हैंडल करने जा रहे हैं तब वो PPE किट्स इस्तेमाल करना चाहिए। सिचुएशन की अकॉर्डिंग हम लोगों को PPE किट्स इस्तेमाल करना चाहिए। हम लोगों को डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में डिफरेंट डिफरेंट PPE किट्स को इस्तेमाल करना चाहिए।
लाइक आप किसी बिल्डिंग के नीचे काम कर रहे हैं और बिल्डिंग के ऊपर में भी कोई भी काम कर रहा है और छोटे-छोटे किसी भी चीज़, किसी भी चीज़ नीचे गिर रहा है, तो आपको हेड को प्रोटेक्ट करने के लिए आपको helmet लगाना पड़ेगा। सेम लाइक that, अगर आप किसी केमिकल से कुछ काम कर रहे हैं, अगर कुछ केमिकल हैंडल कर रहे हैं, तो आपको आँखों को प्रोटेक्ट करने के लिए गोगल्स और सेफ्टी ग्लास लगाना पड़ेगा और साथ-साथ आपको हैंड को प्रोटेक्ट करने के लिए भी ग्लोव लगाना पड़ेगा। सेम किसी भी शार्प वर्क करने के लिए, किसी भी होल्डिंग वर्क हो, किसी भी चांस ऑफ कुछ काट, उंगली काट होने का चांसेस है जिस जगह में, ऐसे जगह में भी आप hand globe इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो मेन बात रहा ये जो पीपी बॉक्स ये कहाँ होता है और किसके लिए ये लगाया जाता है, मेन पॉइंट वही है। तो ये एक्चुअली हर प्रॉपर्टी में होते हैं। तो किस जगह में होते हैं? अगर किसी साउंड जो एरिया, साउंडेज एरिया जैसे जनरेटर रूम, ऐसा कुछ डस्ट जैसे ज़्यादा डस्ट होने का, जैसे कुछ फैक्ट्री वगैरह, ऐसे जगह में बाहर में पीपी बॉक्स लगाया जाता है। तो पीपी बॉक्स के अंदर क्या-क्या होता है, ये अकॉर्डिंग मतलब इसके हिसाब से, कामों के हिसाब से, फैक्ट्री के हिसाब से PPE किट्स होता है। अगर आप जनरेटर रूम की बाहर में PPE किट होगा तो जनरेटर की रूम के अंदर में जाने के लिए क्या-क्या चीज़ होना चाहिए आपके पास, इससे रिलेटेड ही चीज़ रहना चाहिए और रहेगा।
तो एयर माप होता है जो कानों में ज़्यादा साउंड होने के लिए ना होने के लिए जो एयर माप लगाया जाता है वो होगा। और जनरेटर रूम में जाने के लिए safety shoe and helmet, helmet की ना होने से भी चलेगा और hand globe, ये सब ज़रूरी होना चाहिए। तो ये सब मेजर है उधर के लिए, तो उधर हो, होगा। तो सेम लाइक that अगर आप किसी फैक्ट्री जिधर ज़्यादा डस्ट की कुछ काम हो रहा है तो, तो उस जगह में क्या होगा, मास्क होगा, हैवीली मास्क होगा और ग्लो होगा, hand globe होगा और प्लस आपकी आँखों को प्रोटेक्ट करने के लिए भी गूगल होगा। साथ साथ कुछ ऊपर से कुछ गिरने की चांसेस है, ऐसे कुछ होगा तो उसमें helmet भी होगा और सेफ्टी शू हर जगह में होता है। तो ऐसे रिलेटेड ही चीज़ PPE बॉक्स में रखाया जाता है, क्योंकि PPE बॉक्स ऐसे जगह में रखा जाता है जो चीज़ आप जाने के टाइम उसको यूज़ करके आप सेफ्टी मतलब को ये कर कर आपको अंदर जाना पड़ता है, ताकि आपकी बॉडी को कुछ एक्सटर्नल हजार्ड ना हो, हार्म ना हो। इसके लिए प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स बॉक्स में रखा जाता है। तो ये मैं बात कर रहा था फ्लोर वाइज, मतलब जिस जगह में जो लोकेशन में जो चीज़ है, जनरेटर रूम में, जनरेटर रूम की बाहर में PPE किट्स मतलब होना चाहिए बॉक्स, छोटे बॉक्स में। अगर पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स के बारे में बोला जाए तो वो बहुत सारे हैं, जितने सेफ्टी रिलेटेड इक्विपमेंट्स है हर कुछ इस लाइन में आएगा, मतलब वो लिस्ट में आएगा। मैं जस्ट यही बोला फ्लोर वाइज, जिस जगह में अगर फर्स्ट फ्लोर में कुछ फैक्ट्री है तो फैक्ट्री डस्ट, कुछ डस्ट ऐसे चीज़ फैक्ट्री में जा कुछ डस्ट होने वाला फैक्ट्री है तो ऐसे फैक्ट्री में बाहर में PPE बॉक्स होना चाहिए और बॉक्स में क्या-क्या होना चाहिए जस्ट इसके बारे में बात किया था। और पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स की सामान की बात करें तो ये एक PPE बॉक्स स्टेशन बोला जाता है, तो उसमें ए टू जेड जितने भी सामान सेफ्टी इक्विपमेंट्स लिस्ट में होना चाहिए सब कुछ सामान उधर ही होते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.